जय हिंद स्टूडेंट। देखिए इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका जो रिजल्ट आने वाला है वो कब आएगा और जो उसकी कट ऑफ होगी वो कितनी होगी, मतलब कितना नंबर आप किए हैं तो आप सुरक्षित हैं, आपको फेज सेकेंड की तैयारी करनी चाहिए। ठीक है, तो पहले बात कर लेते हैं कि आपका रिजल्ट कब आएगा। और एक बात और आपसे कहना चाहेंगे कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता है तब तक मैं हर एक छोटी छोटी अपडेट्स आपको देता रहूँगा और ऐसे ही मैं आपकी हेल्प करता रहूँगा। पहले जब बात करते हैं कि सर रिजल्ट कब आएगा, तो देखिए ये जो आपके सामने इमेज दिखाई दे रहा है ये बिल्कुल सच है, कोई भी फेक इमेज नहीं है। इंस्टाग्राम पे आप जा कर के देख सकते हैं, इंडियन Airforce के ये देख सकते हैं ब्लू टू टिक लगा हुआ है, ये ऑफिशियल साइट है। और यहाँ पर इन्होंने बताया था कि कॉल लेटर जो है कि आपका आएगा फेज सेकंड के लिए वो 10 अगस्त 2022 को आएगा। ठीक है, तो जो रिजल्ट है वो भी उसी दिन आएगा, क्योंकि जब आपका फेज सेकंड का रिजल्ट आएगा आपको पता चलेगा कि आप पास हैं, उसके बाद ही फेज सेकंड का आएगा। ठीक है, तो या तो रिजल्ट 10 को आ सकता है या एक दो दिन पहले भी आ सकता है। क्लियर, तो ये तो बात होगी रिजल्ट की। लेकिन अब जो मूल बात है कि सर कट ऑफ कितनी जानी चाहिए, क्या हमें फेज सेकंड की तैयारी करनी चाहिए, सर मेरा इतना नंबर है तो क्या मैं सुरक्षित हूं या नहीं हूं। इसीलिए मैंने पोल किया था इसी यूट्यूब चैनल पर, हमने कम्युनिटी टैब में ये वाला क्वेश्चन आपसे पूछा था कि आपके हिसाब से इस बार Airforce का कट ऑफ कितना जा सकता है। ठीक ना, तो आप सभी देख सकते हैं कि लगभग 7300 स्टूडेंट्स ने अपना वोट किया और उसमें से ज़्यादातर जो लोग, मतलब इकहत्तर परसेंट जो स्टूडेंट्स हैं उनका कहना है कि 40 से लेकर के 42 नंबर तक का जो है कि कट ऑफ जा सकता है। ये तो बात होगी एक्स ग्रुप की। मैं अपना भी बताऊंगा, ये जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ ये सब आपका है। और उसके बाद मैं पिछले साल का कट ऑफ भी दिखाऊंगा, पिछले साल का तो रिजल्ट नहीं आया, 2020 का कट ऑफ मैं आपको दिखाऊंगा। ठीक है, उसके बाद मैं अपना खुद का बताऊंगा कि मेरे हिसाब से क्या होना चाहिए। फिर हमने वाई ग्रुप का भी क्वेश्चन पूछा था, पोल डाला था, तो उसमें 5200 बच्चों ने वोट किया और उसमें से जो बच्चे बताए कि 30 से 34 आएगा, 73% बच्चों ने वोट किया कि सर 30 से 34 के आसपास जो है कि कट ऑफ रहेगा। ये तो हो गई आप सभी के हिसाब से। अब हम आते हैं पिछले साल तो रिजल्ट नहीं आया, लेकिन 2020 की हम बात करते हैं। हमारे स्टूडेंट थे, ये वाली जो इमेज है ना, ये जो मैं अभी आपकी स्क्रीन के सामने है, ये इमेज जो है कि आप इंस्टाग्राम पे हमारे देख सकते हैं। मैंने सेलेक्टेड स्टूडेंट्स डाला है, जो हमारे स्टूडेंट हमारे चैनल से सेलेक्ट हुए थे उनका मैंने एक वीडियो छोटा सा डाला है इंस्टाग्राम पे, है ना। तो जो वीडियो वाला सेक्शन होता है उसमें जा करके आप देख सकते हैं। तो देखिए इसमें इनका नाम आनंद दुबे था और देखिए ये जो है कि short listed for phase second के लिए शॉर्ट लिस्ट हुए थे, यानी कि फेज़ वन जो है कि ये पास किए थे। अब इसमें देखिए जो इनका इंग्लिश था, तो इंग्लिश में देखिए यहाँ पर मैक्सिमम इंग्लिश का 20 नंबर होता है, लेकिन इन्होंने 17.5 नंबर प्राप्त किए थे इंग्लिश में। और मैं बिल्कुल गर्व के साथ कह सकता हूँ कि हमारे स्टूडेंट थे 17.5 नंबर इंग्लिश में ये पाए थे।
और उसके बाद बात कर लेते हैं रागा में इनका जो नंबर था वो पंद्रह नंबर था, ठीक है। मैक्सिमम पास क्राइटेरिया जो थी रागा में पंद्रह नंबर थी और पंद्रह नंबर एग्जैक्टली इनका आया भी था। और इंग्लिश में दस नंबर थी तो सत्रह दशमलव पाँच नंबर इनका जो है कि इंग्लिश में था। टोटल जो है कि बत्तीस दशमलव पाँच नंबर इनका हुआ था। और जो कट ऑफ गया था सर 2020 का वाई ग्रुप का जो कट ऑफ गया था वो उनतीस दशमलव दो पाँच, देखिए आपके सामने प्रूफ है, उनतीस दशमलव दो पाँच जो है कि कट ऑफ था पिछली बार। फिर पिछली बार की बार बार या बार बार मैं बोल रहा हूँ, पिछली बार तो रिजल्ट ही नहीं आया, 2020 की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये वाई ग्रुप का है, उनतीस दशमलव दो पाँच जो है कि इसका कटअप था वाई ग्रुप का, ठीक है। तो इस हिसाब से आपने वाई ग्रुप का भी देख लिया कि उनतीस दशमलव दो पाँच, और जो इस बार आप लोगों ने पोल किया है वो भी आपने देख लिया। अब मैं अपने हिसाब से बात करता हूं कि मेरे हिसाब से कितना होना चाहिए। देखिए पहले हम बात कर लेते हैं एक्स ग्रुप की। तो डियर स्टूडेंट देखिए एक्स ग्रुप की ना जो आप बताएं कि बयालीस से लेकर के छियालीस परसेंट तक सोलह परसेंट बच्चों ने ही दिया है कि बयालीस से छियालीस होगा, लेकिन चालीस से बयालीस में इकहत्तर परसेंट स्टूडेंट्स ने वोट किया है कि सर इतना होना चाहिए। बट अकॉर्डिंग टू मी मुझे जहाँ तक लगता है कि इस बार जो है कि लगभग लगभग वही चालीस से लेकर के बयालीस, बिल्कुल आप एग्जैक्टली नहीं सही है, मतलब एक दो नंबर आगे जा सकता है। लेकिन एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, चालीस से कम नहीं होगा। जो भी अगर आपका नंबर चालीस से कम नहीं आ रहा है, चालीस या उससे अधिक आ रहा है, तो आप फेज सेकेंड की तैयारी कीजिए, ठीक है। चलिए अब ये समझ लीजिए कि चालीस से लेकर के बयालीस, तिरालीस, चौवालीस या पैंतालीस भी हो सकता है। मीन्स मेरा कहने का मतलब यह है कि चालीस से नीचे अगर आपका है या आपके हिसाब से आ रहा है तो समझिए कि आप खतरे में हैं, और गलती से उससे ज़्यादा ही कम आ रहा है तब आप अगले एग्जाम की तैयारी कीजिए। मतलब अगली बार जब अग्निवीर Airforce की भर्ती आएगी उसकी प्रिपरेशन कीजिए, फिर सेकंड के बारे में भूल जाइए। देखिए अगर चालीस आ रहा है एक्स ग्रुप के लिए या चालीस से अधिक आ रहा है तो आप रनिंग वगैरह, सीटअप, पुशअप और ग्रुप डिस्कशन की तैयारी शुरू कर दीजिए। यही चीज़ें फेज सेकेंड में होती है। वाई ग्रुप पर आ जाते हैं। देखिए वाई ग्रुप में जो बच्चे वोट किए ना, बिल्कुल एग्जैक्टली सही वोट किए हैं। वाई ग्रुप का जो कट ऑफ होगा वो तीस से लेकर के चौंतीस के आसपास होगा मेरे हिसाब से भी और आपके हिसाब से भी। और दो हज़ार बीस का आप देख ही रहे हैं कि आपके सामने उनतीस दशमलव दो पाँच, मतलब लगभग तीस पकड़ लीजिए, तीस समझ लीजिए। तो वही इस बार जो हम हम लोग प्रिडिक्शन कर रहे हैं, आप लोगों ने भी प्रिडिक्शन किया, आप लोगों में से बावन सौ बच्चों में से तिहत्तर परसेंट बच्चों का कहना है कि सर तीस से लेकर के चौंतीस के बीच आएगा, और डेफिनेटली बिल्कुल सही आप बोल रहे हैं, तीस से लेकर के चौंतीस आएगा। अब वाई ग्रुप वाले जो बच्चे हैं ध्यान से सुने, अगर आपका भी नंबर अगर तीस या उससे अधिक है तो आप फेज सेकेंड की तैयारी कीजिए, या गलती से अगर तीस से ज़्यादा कम है, मतलब छब्बीस आ रहा है, पच्चीस आ रहा है, तो आप अगली बार जो भर्ती आएगी उसके बारे में सोचिए, ठीक है। अब तो ये हो गई आपकी कटअप की जानकारी मिल गई, रिजल्ट कब आएगा उसकी जानकारी मिल गई। फेज सेकेंड में आपका, आपको किस चीज़ की तैयारी करनी है, तो फेज सेकेंड में आपको सीटअप करना है, रनिंग करना है, पुशअप करना है, उसके बाद ग्रुप डिस्कशन करना है, यही जो चार चीज़ें हैं प्रमुख होती हैं फेज सेकंड के लिए। तो ग्रुप डिस्कशन वगैरह के लिए मैं अलग से वीडियो बताऊंगा कैसे क्या करना है, अगर आपको चाहिएगा तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, जिसको जीडी बोलते हैं, उसके ऊपर से मैं अलग से डिटेल से वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। इस चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये जो वीडियो थी आपको कट ऑफ के लिए और रिजल्ट के लिए थी। बार बार कमेंट आ रहे थे सर कट ऑफ कितना जाएगा, तो कुछ इस प्रकार से हमने बताया। एक्स ग्रुप का जो था वो था कि आप 40 प्लस लाइए और वाई ग्रुप का जो था वो ये था कि 30 प्लस लाइए। ठीक है, उम्मीद है कि हमारी तरफ से जो भी प्रिडिक्शन की गई है वो सही साबित होंगी। डेफिनेटली इस चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी कोई भी आपकी राय है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, बिंदास आपका स्वागत है, हम आपका कमेंट्स पढ़ते रहते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।